सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। मैं आशुतोष आपका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम सबसे हाई वोल्टेज के एम्पलीफायर्स का रिव्यू करने वाले हैं कि आप सबसे हाई वोल्टेज यानी कि बारह हज़ार वोट के एम्पलीफायर का हम स्पेसिफिकेशन और प्राइस डिटेल्स देने वाले हैं। इसमें दो एम्पलीफायर्स को हमने रखा है, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख पाएंगे। ये एम्पलीफायर्स काफ़ी यूनिक और बहुत ही बेहतरीन एम्पलीफायर्स हैं। डैम्पिंग फैक्टर सबसे हाई रखा गया है और इसमें बेस आप इक्कीस इंची तक के ढाई से तीन हज़ार वाट के बेस का इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। जो एम्पलीफायर्स इसमें मैंने रखे हैं उसमें आप चार बेस भी चला सकते हैं और आठ बेस भी आप चला सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जानेंगे इस एम्पलीफायर के प्राइस डिटेल्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में और आपके लोकल मार्केट में इसका प्राइस रेंज क्या रहेगा, वो सभी के बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोज आप तक पहुँच सके सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, अपने पहले एम्पलीफायर की बात करें तो वो होने वाला हमारा एरोन्स इंडिया की तरफ से। इसका मॉडल नंबर होने वाला है सब ट्वेल्व की। ये एरोन्स इंडिया हमारे इंडिया की ही कंपनी है, तो आप इस पर आंख मूंद कर भरोसा कर सकते हैं। ये बहुत ही रिलायबल कंपनी है, आप इसे बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। बहुत ही ईजिली एम्पलीफायर है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको ये बेस और पंच आपको बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा, वाइब्रेशन इसमें भर भर के दिया गया है। सो फ्रेंड्स, ये एम्पलीफायर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। तो चलिए जान लेते हैं इसका लोड कैलकुलेशन और स्पेसिफिकेशन के बारे में कि आपको ये कितने ओम पर कितने वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड, बात करें इसके एट ओम की तो एट एट ओम पर आपको पर चैनल पर इक्कीस सौ वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा, जो कि हमारे बेस के लिए बहुत ही ज़्यादा वाटेज हो जाती है। तो आप इस पर इक्कीस सौ वाट तक के बेस का लोड दे सकते हैं, बहुत ही आसानी से चलेगा, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है, वो भी एट ओम पर। सो फ्रेंड्स, बात करें अपने फोर ओम की तो फोर ओम पर आपको ये पैंतीस सौ वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा पर चैनल पर। पैंतीस सौ वाट का आउटपुट आपके बेस के लिए बहुत ही अच्छा हो जाता है, तो आप इसे बहुत ही पंची बेस आपको देखने को मिलेगा वाइब्रेशन के साथ में। सो फ्रेंड्स, बात करें टू ओम की तो ये टू ओम पर आपको छह हज़ार वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा पर चैनल पर, यानी कि छह हज़ार वाट चैनल ए पर और छह हज़ार वाट चैनल बी पर आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस पर चार से आठ बेस का यूज कर सकते हैं, जैसा कि आपका स्पीकर रहे उस हिसाब से आप लोड कैलकुलेशन करके आप इस पर चार या आठ बेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो में आगे। तो जानते हैं ब्रिज मोड के बारे में, इसका ब्रिज मोड का आउटपुट क्या होने वाला है। सो फ्रेंड्स, बात करें इसके ब्रिज मोड के एट ओम की तो ये ब्रिज मोड के एट ओम पर आपको सात हज़ार वाट का आउटपुट देगा और फोर ओम पर आपको ये बारह हज़ार वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा। बारह हज़ार वाट का आउटपुट बहुत ही ज़्यादा आउटपुट हो जाता है।
हमारे मार्केट में ऐसा अभी तक कोई स्पीकर लॉन्च नहीं हुआ है जो कि हमारा बारह हज़ार वाट का हो, जो भी फोर ओम पर अभी से ज़्यादा से ज़्यादा ढाई हज़ार से तीन हज़ार वाट के स्पीकर लोकल मार्केट में देखने को मिल रहे हैं। तो आपके लिए ये एम्पलीफायर बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज का हो जाता है, तो आप बहुत ही अच्छे प्रेशर के साथ में आप इसे यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, बात करें इसके क्लास की, तो ये class A B plus D technology से बनाया गया है, जो कि बहुत ही अच्छा आपके लिए होने वाला है। क्लास ए बी और डी का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन माना जाता है एम्पलीफायर्स की दुनिया में। और इसके डैम्पिंग फैक्टर की बात करें तो इसका डैम्पिंग फैक्टर आठ सौ होने वाला है, जो कि बेस के लिए बहुत ही अच्छा डैम्पिंग फैक्टर माना जाता है। इसके अप्रॉक्सीमेटली वेट की बात करें तो ये आपको बयालीस के जी के आसपास देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, अगर एम्पलीफायर हाई वोल्टेज का है, पावरफुल एम्पलीफायर है, तो जाहिर सी बात है इसका वेट भी आपको देखने को मिलेगा। सो आपको ये बयालीस के जी के आसपास देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बात करें इस एम्पलीफायर के अप्रॉक्सीमेटली प्राइस की, तो इस एम्पलीफायर का अप्रॉक्सीमेटली प्राइस आपके लोकल मार्केट में नब्बे हज़ार से एक लाख के आसपास देखने को मिलेगा। प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है एरिया और स्टेट के हिसाब से, क्योंकि मैं जो प्राइस बता रहा हूँ वो ऑनलाइन प्राइस है, तो इंटरनेट प्राइस और ऑफलाइन प्राइस में काफ़ी अंतर होता है। जैसा कि मार्केट रहे उस हिसाब से आपको ये एम्पलीफायर का प्राइस देखने को मिलेगा। हालांकि ये एम्पलीफायर जल्दी से मिलेगा नहीं, काफ़ी शॉर्टेज में रहता है। हाई वोल्टेज का एम्पलीफायर है तो आप इसे जल्दी से कहीं भी दुकान पर अरेंज नहीं करा सकते हैं, तो आपको काफ़ी मशक्क़त के बाद ही ये एम्पलीफायर मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, इस एम्पलीफायर को आप अपनी डीजे में यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है, बहुत ही रिलायबल एम्पलीफायर होने वाला है, आपको इसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं अपने दूसरे एम्पलीफायर की कि हमारा उस एम्पलीफायर का स्पेसिफिकेशन और प्राइस रेंज क्या होने वाला है और इस हम अपने दूसरे नंबर के एम्पलीफायर पे कौन से कंपनी को रखने वाले हैं या कौन से एम्पलीफायर को रखने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, बात करें अपने दूसरे एम्पलीफायर की, तो वो होने वाला है हमारा एम्प्रो की तरफ से, जो कि बहुत ही जाना माना ब्रांड है। एम्प्रो एम्पलीफायर की दुनिया में अपना छाप छोड़ चुका है। इस एम्पलीफायर के मॉडल नंबर की बात करें तो वो इसका मॉडल नंबर होने वाला है एटम छब्बीस हज़ार, यानी कि एटम ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। ये एम्पलीफायर बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है और ये बहुत ही हाई प्रेशर हाई पंच के साथ में आपको साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कराने वाला है, जो कि बहुत ही क्लियर और क्रिस्टल इसका बेस और पंच आपको देखने को मिलेगा। वाइब्रेशन इसमें बहुत ही लॉन्ग थ्रो के साथ में आपको फील करने को मिलेगा। सो फ्रेंड, चलिए बात करते हैं इसके लोड कैलकुलेशन और इसके ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो बात करें इसके एट ओम की, तो ये एट ओम पर आपको पैंतीस सौ वाट का आउटपुट निकाल कर देता है पर चैनल पर, यानी कि पैंतीस सौ वाट चैनल वन पर और पैंतीस सौ वाट चैनल टू पर। सो फ्रेंड्स, बात करें इसके फोर ओम की, तो ये फोर ओम पर आपको चार हज़ार पाँच सौ वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा पर चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आप इसे अपने बेस के लिए बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर मान सकते हैं, क्योंकि फोर ओम पर चार हज़ार पाँच सौ वाट का आउटपुट बहुत ही अच्छा आउटपुट हो जाता है। साउंड क्लियरिटी बहुत ही अच्छी आपको मिलने वाली है और वाइब्रेशन आपको बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। बात करें इसके टू ओम की, तो ये टू ओम पर आपको छह हज़ार वाट का आउटपुट निकाल कर देता है पर चैनल पर, यानी कि छह हज़ार चैनल वन और छह हज़ार चैनल टू पर आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा वोल्टेज आपको देखने को मिलता है। सो फ्रेंड्स, ये एम्पलीफायर ओवरऑल आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है, क्योंकि ये एम्पलीफायर आपको साउंड क्लियरिटी के मामले में सबसे नंबर वन पर देखने को मिलेगा। ये एम्प्रो बहुत ही ज़्यादा यूज हो जाने होने वाला एम्पलीफायर है अभी के टाइम पे। डीजे लाइव में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके ब्रिज मोड की। तो ये ब्रिज मोड पर आपको एट ओम पर नौ हज़ार वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा। और वहीं बात करें इसके फोर ओम की, तो ये फोर ओम पर आपको बारह हज़ार वाट का आउटपुट देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा आउटपुट हो जाता है। तो आप इसे चार या आठ स्पीकर का लोड दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा चलेगा, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। बात करें इसके डैम्पिंग फैक्टर की, तो इसका डैम्पिंग फैक्टर इसमें पंद्रह सौ दिया गया है, यानी कि आप इसमें बेस की क्वालिटी बहुत ही अच्छी मिलने वाली है। लो फ्रीक्वेंसी इसमें आपको भर भर के देखने को मिलेगा। पावर की बात करें तो इसमें आपको पावर सप्लाई दो सौ बीस वोल्ट इनपुट करानी रहती है, जो कि हमारे नॉर्मल सी सप्लाई लगती है, ज़्यादा हाई फाई सप्लाई इसमें नहीं लगती है। दो सौ बीस वोल्ट आपको इनफ हो जाता है। नेट वेट की बात करें तो इसका अप्रॉक्सीमेटली वेट आपको तिरपन के जी के आसपास मिलेगा। तो वेट बहुत ही हाई हो जाता है, क्योंकि एम्पलीफायर बहुत ही हाई वोल्टेज का है, तो जाहिर सी बात है आपको वेट भी हाई देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, ये एम्पलीफायर आपके डीजे के लिए बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। आप लोग में से कोई भी डीजे वाला भाई शायद ही इसे यूज ना करता हो। सभी डीजे वाले भाइयों के पास एम्प्रो अभी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा यूजफुल देखने को मिल रहा है। बात करें इसके अप्रोक्स प्राइस की, तो इसका अप्रोक्स प्राइस आपको पहले वाले एम्पलीफायर के लगभग ही देखने को मिलेगा, यानी कि आपको नब्बे से एक लाख के बीच में देखने को मिलेगा, यानी नब्बे हज़ार से एक लाख के बीच में आपको देखने को मिलेगा। दो चार हज़ार का डिफरेंस आ सकता है एरिया और स्टेट के हिसाब से। सभी मार्केट में सभी एम्पलीफायर के प्राइस अलग अलग होते हैं, तो आप लोग ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, दो चार हज़ार का फ़र्क आ सकता है, तो आप लोग बार्गेनिंग करके ही एम्पलीफायर्स बाय करें। और जो भी भाई लोग इस एम्पलीफायर को बाय किए हैं वो लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि आप लोग के लोकल मार्केट में इस एम्पलीफायर का क्या प्राइस पड़ा है, ताकि हमारे और भाइयों को प्राइस के मामले में मदद मिल सके। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो बारह हज़ार वोट के एम्पलीफायर्स के ऊपर। तो आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप लोग को नेक्स्ट टॉपिक कौन सा चाहिए, आप लोग के लिए कौन सी वीडियोज़ लेकर आऊँ ताकि आप लोग को आपको मदद मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।